नाभिकीय विखंडन और नाभिकीय संलयन में सामान्य अंतर हम देखेंगे, सरल अंतर, सरल बिंदुओं पर, और उसमें भी हम एक ट्रिक का यूज़ कर लेंगे और सरल तरीके से उसको देखेंगे। ट्रिक हमारी रहेगी एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो नियंत्रण। तो क्या है नाभिकीय विखंडन और संलयन में अंतर? आप ट्रिक को दिमाग में रखिएगा, एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो नियंत्रण। और इसमें आ, क्या होता है कि इस तरीके से एक जो भारी परमाणु होता है वो यूरेनियम, प्लूटोनियम या थोरियम का हो सकता है, और उसके नाभिक को निम्न ऊर्जा के न्यूट्रॉन से जब हम बमबारी कराते हैं तो बमबारी कराने पर वो दो हल्के नाभिकों में तोड़ा जा सकता है। तो ये जो प्रक्रिया है इसको हम कहेंगे नाभिकीय विखंडन। तो ये इसमें हमने ये समझा कि एक भारी जो परमाणु है या नाभिक है वो दो हल्के परमाणुओं में टूट जाता है, और साथ ही इसमें ये प्रक्रिया सामान्य ताप पर संभव है। मतलब इसमें बहुत मिलियन कोटि की अति उच्च ताप की आवश्यकता नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि सामान्य ताप पर संभव है। साथ ही इसको इसमें जो पदार्थ होते हैं जो हम लेते हैं, यूज़ करते हैं, वो रेडियोधर्मी होते हैं। जैसे मैंने कहा अभी यूरेनियम, प्लूटोनियम या थोरियम, ऐसे पदार्थ इसमें होते हैं। और दूसरा इसे इस एक और बात रहेगी कि इसको नियंत्रित किया जा सकता है। मतलब ये है कि इसमें अगर आप नाभिकीय संयंत्र में इसको यूज़ करते हैं तो नियंत्रित दर पर आप इससे ऊर्जा ले सकते हैं, और इस मुक्त ऊर्जा का उपयोग आप भाप बनाकर विद्युत उत्पन्न करने में भी कर सकते हैं। तो जो नाभिकीय विखंडन है उसका जो कारण है वो ये है कि ये जो मूल नाभिक होता है, इस मूल नाभिक का जो द्रव्यमान है, ये जित ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं, ये व्यष्टिगत जो उत्पाद हैं इनके द्रव्यमानों के योग से क्या होता है, ज़्यादा होता है। मतलब मूल नाभिक का द्रव्यमान ज़्यादा है और ये जो उत्पाद हैं इनका जो द्रव्यमान है उसका योग क्या है, कम है। तो ये जो द्रव्यमानों का अंतर है ये इस ऊर्जा का कारण है, जिसे हम आइंस्टीन समीकरण से भी E is equal to M into C square से बताते हैं। तो नाभिकीय विखंडन में हमने समझा कि इसमें एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में विभक्त हो जाता है। तो हमने भी ट्रिक में कहा भी था एक भारी, तो एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में विभक्त हो जाता है और यह प्रक्रिया सामान्य ताप पर संभव है। तो एक भारी सामान्य ताप है ना, तो एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में विभक्त हो जाता है और यह प्रक्रिया सामान्य ताप पर संभव है। इससे हम परमाणु बम वगैरह जो बनते हैं वो भी इसमें नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया पर आधारित है। और जो विखंडनीय पदार्थ हैं वो रेडियोधर्मी होते हैं, हमने अभी देखा है ना, यहाँ भी हम लिखा हुआ है अभी यूरेनियम जो है।
तो एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो, है ना, ये हमारी ट्रिक थी, एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो, ठीक है। तो विखंडनीय पदार्थ रेडियोधर्मी होते हैं। और चौथी बात हम इसमें कह सकते हैं कि यह इस प्रक्रिया को नियंत्रित किया जा सकता है, तो इसको कंट्रोल हम कर सकते हैं। नाभिकीय ऊर्जा के लिए नाभिकीय संयंत्र में हम इसको कंट्रोल करके इस एनर्जी का यूज़ भी करते हैं। तो एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो नियंत्रण से हम ये पॉइंट्स याद रख सकते हैं। इसके बाद में एक और प्रक्रिया है नाभिकीय संलयन। नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया में क्या होता है कि इसमें ये सूर्य और तारों की जो सूर्य और जो विशाल बहुत बड़े बड़े तारे जो दूरस्थ स्थित हैं, उनकी जो एनर्जी या ऊर्जा का स्रोत है वो ये नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया ही है। इसमें क्या होता है कि इसमें मूल नाभिकों के जो, इसमें जो उत्पाद होगा उस उत्पाद का जो द्रव्यमान होगा वो कम होगा और जो मूल नाभिकों के व्यष्टिगत द्रव्यमानों का योग होगा वो ज़्यादा होगा। मतलब कुल मिलाकर ये इधर वाली वैल्यूज़ ज़्यादा रहती है, ये हमें ध्यान रखना है। मतलब जो आ, जो मूल रूप से जो क्रिया करते हैं या मूल रूप से जो यहाँ इस तरफ होता है क्रियाकारक में, उसका द्रव्यमान ज़्यादा होता है और उत्पाद में द्रव्यमान कम होता है। यहाँ भी क्रियाकारक में ज़्यादा होगा, उत्पाद में कम होगा। लेकिन यहाँ दो हल्के नाभिक जुड़कर एक भारी नाभिक बनाएंगे और यहाँ एक भारी नाभिक टूटकर दो हल्के नाभिक बनाता है, ये इसमें फ़र्क आ जाता है। इसमें सामान्यतः हाइड्रोजन और हीलियम के जो, या तो हाइड्रोजन या हाइड्रोजन के समस्थानिक जो भी होते हैं उनसे हीलियम को उत्पन्न किया जाता है सामान्य रूप से नाभिकीय संलयन में। तो ये देखिए नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया को हम देख रहे हैं, एक नाभिक और ये दूसरा नाभिक, और ये इस तरीके से ये नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया में दो हल्के नाभिकों ने जुड़कर एक भारी नाभिक बनाया। और इसमें ये इस प्रक्रिया के बारे में हम कह सकते हैं कि ये इसमें अति उच्च ताप की आवश्यकता होती है नाभिकों को संलयित करने में, और साथ ही इसमें जो इसको हम कह रहे हैं कि इसमें अति उच्च ताप की आवश्यकता होती है, मतलब कि अत्यधिक ऊर्जा जिसको हम कहते हैं, मतलब मिलियन कोटि केल्विन ताप और मिलियन कोटि पास्कल दाब पर यह प्रक्रिया होती है। और इसमें जो जुड़ने वाले पदार्थ, जुड़ने वाले जो नाभिक होते हैं वो रेडियोधर्मी नहीं होते हैं, है ना। जैसे अभी हमने कहा कि हाइड्रोजन और हाइड्रोजन के समस्थानिक जुड़ेंगे और हीलियम बनाएंगे, तो वो रेडियोधर्मी नहीं है। तो ये और इसको इस प्रक्रिया को कंट्रोल करना या नियंत्रित करना क्या है, कठिन है। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि जो मूल रूप से अंतर है वो यही है, एक भारी सामान्य ताप पर रेडियो नियंत्रण, इससे हम यहाँ कर सकते हैं कि इसमें एक भारी नाभिक दो हल्के नाभिकों में विभक्त हो जाता है, और यहाँ हम लिखेंगे कि इसमें दो हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं। बिल्कुल इसको ठीक विपरीत, दो हल्के संयुक्त होकर एक भारी बनाएंगे और एक भारी टूट कर दो हल्के बनाएगा।
और हम कहेंगे ये प्रक्रिया अति उच्च ताप पर संभव है, अति उच्च ताप और अति उच्च दाब दोनों। और जो विखंडनीय पदार्थ है वो, इसमें विखंडनीय पदार्थ रेडियोधर्मी होते थे, जिसमें संलयन करने वाले पदार्थ रेडियोधर्मी नहीं होते हैं। और इस प्रक्रिया को जो नियंत्रित करना बड़ा क्या है, कठिन है, बहुत कठिन है। और ये हाइड्रोजन बम इसी टेक्निक पर बेस्ड होते हैं। तो इस तरीके से नाभिकीय संलयन और विखंडन में अंतर को हम देख सकते हैं। धन्यवाद।
जीवाश्मी ईंधन fossil fuels क्या होते हैं, आइए समझते हैं। ऊर्जा के पारंपरिक स्रोत या कहें कि कन्वेंशनल सोर्सेज ऑफ एनर्जी में जीवाश्मी ईंधन fossil fuels का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है। जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा कि भारत के संदर्भ में अगर हम लें तो हमारी जितनी ऊर्जा आवश्यकता है उसमें आप देखिए कि ये ये वाला जो निशान आप यहाँ देख रहे हैं नाभिकीय ऊर्जा के लिए है और ये पवन ऊर्जा, मतलब यहाँ से हम बहुत कम प्राप्त कर रहे हैं। जल की ऊर्जा हमारी इतनी ले रहे हैं और कोयला और पेट्रोलियम को लेकर हमारी जो ऊर्जा आवश्यकताओं की पूर्ति है वो कोयला और पेट्रोलियम से हम इतनी कर रहे हैं, जो कि हमारे क्या हैं, कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस हमारे क्या हैं, जीवाश्म ईंधन है। तो जीवाश्म ईंधन पर हम बहुत अधिक डिपेंड हैं, जबकि जीवाश्म ईंधन जो है वो ऊर्जा के कौन से स्रोत हैं, अनवीकरणीय हैं, नॉन रिन्यूएबल हैं। मतलब ये ईंधन करोड़ों वर्षों में बनते हैं और अब बहुत ही सीमित रूप से बचे हैं। करोड़ों वर्षों में बने लेकिन अब बहुत कम बचे हैं, मतलब इनके ज्ञात भंडार जो हैं वो कुछ सौ वर्षों के ही अभी उपलब्ध हैं। तो इन्हें संरक्षित करने की ज़रूरत है। और जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत कौन आता है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, ये आते हैं जीवाश्म ईंधन के अंतर्गत। तो जीवाश्म ईंधन के प्रकारों में या उसकी चर्चा में सबसे पहले हम चर्चा करते हैं कोयला की। कोयला हम जानते हैं कि विभिन्न उद्योगों में ईंधन के रूप में और तापीय विद्युत संयंत्रों में जो विद्युत उत्पन्न करते हैं वहाँ कोयले का उपयोग हम करते हैं और खाना बनाने के लिए भी ईंधन में कोयले का उपयोग हम करते हैं। तो कोयले का फॉर्मेशन या कोयला बना कैसे, इसको हमें देखना चाहिए कि ये जो कोयला बनता है प्रकृति में, ये कितने बिलियंस ईयर्स या मिलियन ईयर्स की आ, के, के प्रक्रम से ये तैयार होता है। तो लगभग ये कहें कि करीब करीब 300 मिलियन वर्ष पहले पृथ्वी पर जो निचले जलीय क्षेत्र थे उनमें घने वन थे। ध्यान दीजिएगा, मैं कोयले का पूरा फॉर्मेशन आपको बता रहा हूँ कि लगभग 300 मिलियन वर्ष पहले पृथ्वी पर जो निचले जलीय क्षेत्र थे उनमें बहुत डेंसिटी वाले वन थे, काफ़ी घने वन थे। और बाढ़ जैसे प्राकृतिक प्रक्रम जो आए तो उनके कारण क्या हुआ कि ये वन मृदा के नीचे दब गए। ये जो वन थे पृथ्वी पर, निचले जलीय क्षेत्रों में जो घने वन थे, मतलब कुल मिलाकर वन थे पृथ्वी पर, और ये बाढ़ या किसी प्राकृतिक प्रक्रम से मिट्टी के नीचे या मृदा के नीचे क्या हो गए, दब गए। लंबे समय अंतराल में, क्योंकि ये तो 300 मिलियन वर्ष पहले की बात हो रही है, तो ये जो समयांतर शब्द इस्तेमाल हो रहा है यहाँ कई आ, कई सैकड़ों सालों या कई मिलियन वर्ष इसमें शामिल होंगे। तो एक ये जो वन है वो मृदा के नीचे दब गए और एक समयांतर के बाद जब अधिक मात्रा में मृदा इनके ऊपर चढ़ गई तो फिर ये नीचे दबने से क्या हो गए, संपीड़ित हो गए, कंप्रेस हो गए। जैसे जैसे गहरे होते गए इनका ताप क्या होता गया, बढ़ता गया, और आखिरकार क्या हुआ कि उच्च ताप और उच्च दाब पर पृथ्वी के भीतर जो है मृत पेड़ पौधे धीरे धीरे कोयले के अंदर परिवर्तित हो गए, बदल गए। तो कोयले में जो मुख्य रूप से होता है वो होता है कार्बन, और ये मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा जो ये कोयले में परिवर्तन हुआ है इसको हम कहते हैं कार्बनीकरण। तो आप देख रहे हैं कि कोयला जो है वो 300 मिलियन वर्ष की इस प्रोसेस के बाद इस तरीके से कोयले के रूप में हमें प्राप्त हुआ है, और हम उसका दोहन इतनी तेज़ी से कर रहे हैं और उपयोग इतनी अधिक मात्रा में कर रहे हैं कि वो उसके स्रोत अब बहुत सीमित रह गए हैं। तो हमने अभी बात की कि जो मृत वनस्पति के धीमे प्रक्रम द्वारा कोयले में परिवर्तन को क्या कहते हैं, कार्बनीकरण कहते हैं, क्योंकि कोयले में मुख्य रूप से क्या होता है, कार्बन होता है। और इनको जीवाश्म ईंधन कोयले को क्यों कहते हैं, उसका कारण भी यही है कि कोयला चूंकि वनस्पति अवशेषों से बना है, है ना, ये वनों के वन मृदा के नीचे दबे तो वनस्पति अवशेषों से बना है, इसलिए इन्हें क्या कहते हैं हम, जीवाश्म ईंधन कहते हैं। तो ये हमारा जीवाश्म ईंधन हुआ कोयले के रूप में। अब हम बात करेंगे पेट्रोलियम के रूप में और प्राकृतिक गैस के रूप में। फिर हम बात करेंगे इनके उपयोगों पर, लाभ पर और इनसे होने वाले नुकसान पर। तो जीवाश्म ईंधन में अब हमारा अगला जो टाइप बन रहा है वो है पेट्रोलियम। पेट्रोल डीजल का उपयोग हम वाहनों, मशीनों में ईंधन के रूप में करते हैं। ये ईंधन जिस प्राकृतिक स्रोत से हमें मिलता है, पेट्रोल डीजल आदि जिस नेचुरल सोर्स से हमें मिलता है उसको हम कहते हैं पेट्रोलियम। और जो पेट्रोलियम का निर्माण है वो पेट्रोलियम का निर्माण समुद्र में रहने वाले जीवों से हुआ है।
समुद्री जीवों से हुआ है। जब ये जीव मृत हुए तो इनके शरीर समुद्र के पेंदे में जाकर क्या हुआ, जम गए और फिर रेत और मिट्टी के तह द्वारा ढक गए। तो समुद्री जीव मरे, समुद्र के पेंदे में जाकर जम गए और रेत और मिट्टी की बड़ी परत उनके ऊपर जमती चली गई। लाखों वर्ष बीते, वायु नहीं थी, तो वायु की अनुपस्थिति में क्या हुआ, उच्च दाब और उच्च ताप ने इन मृत जीवों को पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में क्या किया, बदल दिया। पेट्रोलियम जो होता है, देखिए क्या समझे हम कि मरे हुए जीव जो समुद्र के पेंदे में जमे, में रेत और मिट्टी की तह उन पर जमती चली गई, जमती चली गई, कंप्रेस हो गए और वायु के अनुपस्थिति में उच्च दाब और उच्च ताप के कारण ये पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस में बदल गए। तो ये हम समझ रहे हैं कि पेट्रोलियम कैसे फार्म्ड हुआ है। तो ये आपका जब पेट्रोलियम बन गया तो पेट्रोलियम जो है वो गहरे रंग का तेलीय द्रव होता है और इसके संगठक हैं पेट्रोलियम गैस, जिसको हम एलपीजी भी कहते हैं, पेट्रोल, डीजल, स्नेहक तेल, मोम आदि का ये क्या है, मिश्रण होता है। और फिर बाद में इस पेट्रोलियम से क्या करते हैं कि प्रभाजी आसवन के द्वारा हम पेट्रोल, डीजल वगैरह इन सबको क्या करते हैं, अलग-अलग कर लेते हैं। अब एक और जीवाश्म ईंधन हमारा है प्राकृतिक गैस, जिसको हम नेचुरल गैस कहते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण जीवाश्म ईंधन है। इसका परिवहन पाइपों द्वारा होता है और प्राकृतिक गैस को जब आप उच्च दाब पर संपीड़ित करते हैं तो ये सीएनजी में बदल जा-, जाता है, जिसको गैस के रूप में हम स्टोर कर लेते हैं। और इसका उपयोग मुख्य रूप से वाहनों में ईंधन के रूप में होता है और ये कम प्रदूषणकारी स्वच्छ ईंधन है। कौन? आ, प्राकृतिक गैस, हमारा नेचुरल गैस। तो ये जब इसको आप उच्च दाब पर संपीड़ित कर लेते हैं तो ये सीएनजी में बदल जाता है। ये सीएनजी का फुल फॉर्म याद रखिएगा आप, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, संपीड़ित प्राकृतिक गैस। तो ये, अ, इस रूप में ये बदलता है, जो हमारे लिए एक कम प्रदूषणकारी या यूं कहें कि स्वच्छ ईंधन के रूप में आप इसको मान सकते हैं। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि हमको जीवाश्म ईंधन के उपयोग से क्या-क्या फ़ायदे हैं या हमको क्या-क्या लाभ जीवाश्म ईंधन से हमें होने वाले हैं या होते हैं। तो अब लाभ के ऊपर बात करें तो सबसे पहले तो ये क्या है कि हमने अभी देखा था चार्ट में, आ, जो कि वो एक परंपरागत ऊर्जा स्रोत के रूप में, ईंधन के रूप में उपयोग में आ रहा है। कोयला जला लेते हैं, ठीक है, एलपीजी जला रहे हैं, खाना बनाने के लिए हम उसका यूज़ कर रहे हैं, सीएनजी का उपयोग कर रहे हैं, है ना, पेट्रोल डीजल के रूप में जो है वाहनों में ईंधन के रूप में उपयोग कर रहे हैं। और एलपीजी जो हमें पता है कि ये हाइड्रोकार्बन्स का मिक्सचर है, जिसका मुख्य संगठन कौन है, संगठन ब्यूटेन है। मुख्य संगठक कौन है इसका, ब्यूटेन है। और ये आपका एलपीजी आपको पता है कि बहुत ही उपयोगी ईंधन है।
तो ये जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म है। घरों में हमारे जो गैस यूज़ करते हैं जिससे हम खाना पकाते हैं वो एलपीजी ही है। तो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म है। लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, द्रवीभूत पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म है। और सीएनजी का फुल फॉर्म है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, संपीड़ित प्राकृतिक गैस, और यह है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। तो याद रखिएगा इन दोनों के नाम। और ये जीवाश्म ईंधन के उपयोग के रूप में हम दे सकते हैं कि परंपरागत ऊर्जा स्रोत के रूप में, ईंधन के रूप में, वाहनों में ईंधन के रूप में इसका हम उपयोग करते हैं। पेट्रोल आदि जो है वाहनों के रूप में उपयोग में आते हैं। फिर ये हम देखा कि एलपीजी जो है सिलेंडर जो हमारे घरों में ये यूज़ होते हैं, ये भी जीवाश्म ईंधन ही है, या जीवाश्म ईंधन का एक परिष्कृत रूप आप इसको कह सकते हैं वो है। फिर जो थर्मल पावर प्लांट होते हैं, तापीय विद्युत संयंत्र होते हैं, उसमें आपको अगर विद्युत पैदा करना है, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना है, तो वहाँ भी क्या होता है, ईंधन के रूप में इसका उपयोग होता है जीवाश्म ईंधन का। स्पेशली कोयले का वहाँ हम उपयोग करते हैं। फिर कोयले से जो कोक है वो बनता है, जो धातु निष्कर्षण के काम में आता है विशेष रूप से, और उससे कोलतार मिलता है। कोलतार के बहुत उपयोग है, है ना। नेफ्थलीन की गोलियां इससे बनाई जाती है, है ना। संश्लेषित रंग बनाने में इसका उपयोग होता है। और कोलतार से हम छत वगैरह को रिपेयर वगैरह करते हैं। बहुत सारे उपयोग कोलतार के हमारे हैं। साथ में हम कुछ उपयोग की बात कर रहे थे कि ये जो हमारा प्राकृतिक गैस है इसके उपयोग के बारे में अगर हम चर्चा करें तो सीएनजी के रूप में जो वाहनों में एक स्वच्छ और कम प्रदूषणकारी ईंधन के रूप में उपयोग हो सकता है। तो इस तरीके से आप जीवाश्म ईंधन के उपयोगों की सूची बनाएं तो ईंधन के रूप में, तापीय विद्युत संयंत्रों में, फिर वो जो इनके जो इनसे जो इनके जो परिष्कृत रूप है जैसे कोयले का कोक है, कोलतार है, इनके उपयोग बता सकते हैं। सीएनजी के रूप में इनका उपयोग आप अलग से बता सकते हैं प्राकृतिक गैस के रूप में। तो इस तरीके से आप जीवाश्म ईंधन के उपयोग से लाभ बता सकते हैं। और ये आपने ये, ये इस तरीके के सीएनजी से चलने वाले जो वाहन हैं, दिल्ली में बहुत ऑटो रिक्शाज आपने देखे होंगे इस तरीके से कंप्रेस नेचुरल गैस से चलने वाले। तो चलिए अब जीवाश्म ईंधन से हम देख लेते हैं हानियाँ क्या क्या है, और जीवाश्म ईंधन की जो हानियाँ हैं वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट भी रहेगी। तो जीवाश्म ईंधन से या fossil fuels से क्या क्या हानियाँ हैं, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है क्वेश्चन। तो आप इसको देखिए कि ये सबसे बड़ी बात जो जीवाश्म ईंधन की है कि वो आ, इससे जो जीवाश्म ईंधन जो जलता है या दहन होता है इसका, तो इसमें फिर वो आ, कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के ऑक्साइड बनते हैं, और ये बहुत प्रकृति और पर्यावरण के लिए बहुत ज़्यादा नुकसानकारी है। तो इस तरीके से सल्फर डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड, और ये जो गैसें हैं ये हमारे पर्यावरण और स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव डालती है। तो ये आपने देखा होगा चिमनियों से निकलने वाला धुआं, या हम नॉर्मली हमारे घरों में अगर हम कोयला वगैरह जलाते हैं तो उससे निकलने वाला धुआं, और इस तरीके से हमारे पर्यावरण और स्वास्थ्य पर ये सीधे सीधे बुरा प्रभाव डालते हैं। एक और तरीका है जिससे ये स्वास्थ्य पर अप्रत्यक्ष रूप से और बाद में प्रत्यक्ष रूप से प्रभाव डालते हैं, और वो तरीका कौन सा है? वो तरीका है अम्लीय वर्षा के रूप में। अम्लीय वर्षा कैसे होती है? अम्लीय वर्षा में क्या होता है कि जैसे जो जीवाश्म ईंधन का आप दहन करते हैं, तो अभी हमने बात की कि कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर के जो ऑक्साइड बनते हैं, है ना, मतलब S O two, N O two, C O two, ये जो ऑक्साइड बन रहे हैं ये ऊपरी वायुमंडल में जाते हैं। अब ऊपरी वायुमंडल में क्या होता है, वहाँ होती है जलवाष्प। कहाँ से आती है वो जलवाष्प? पृथ्वी से जो जल का वाष्पीकरण होता है तो ये जलवाष्प वायुमंडल में ऊपर जाकर संघनित हो जाती है, और ये जलवाष्प से S O two, N O two, C O two क्रिया करके अम्ल के रूप में धरती पर वापस हानिकारक अम्लीय वर्षा के रूप में जाते हैं। मतलब ये पानी का जो संघनन होता है ऊपर जाके, और ये आपकी चिमनियों से, घरों से और अन्य वाहनों से प्रदूषणकारी के रूप में S O two, N O two, ये देखिए ऊपर की तरफ गए, और फिर ये देखिए एच टू ओ से मिलकर उसके बाद इन्होंने देखिए H two S O four, H N O three, ये सल्फ्यूरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, ये हानिकारक अम्लीय वर्षा जो है इन्होंने इस तरीके से पृथ्वी पर कर दी है। अब इससे क्या होगा, जल स्रोत दूषित हो जाएंगे, मिट्टी की उर्वरता कम हो जाती है, जो आपका जो ताजमहल है, जो ताजमहल पर जो संगमरमर की चमक है वो भी इस हानिकारक अम्लीय वर्षा से कम हुई है। तो इमारतों का क्षरण होता है, स्वास्थ्य और पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़ता है इस हानिकारक अम्लीय वर्षा से। तो ये स्वास्थ्य और पर्यावरण पर बुरा प्रभाव एक पॉइंट आप सीधे दहन से कर दीजिएगा और एक हानिकारक अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी ऐसा कर दीजिएगा। और तीसरी बात यह है कि ये ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी उत्तरदायी है। जब जीवाश्म ईंधन का दहन होता है तो वैश्विक तापमान में वृद्धि होती है। तो वृद्धि होने से क्या होता है कि हमारा जो पारितंत्र है, इकोसिस्टम है, बुरी तरह से क्या होता है, प्रभावित होता है। तो आप ये तीन बातें जीवाश्म ईंधन से हानियों में मुख्य रूप से लिख दीजिएगा: स्वास्थ्य एवं पर्यावरण पर बुरा प्रभाव, हानिकारक अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी और ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी। और एक एक दो दो लाइन इनके बारे में आप अवश्य लिखिएगा। फिर एक आपकी Ncert में एक क्वेश्चन है कि ऊर्जा स्रोत के रूप में जीवाश्म ईंधन और सूर्य की तुलना कीजिए। अब सूर्य तो ऊर्जा का अक्षय स्रोत है, जीवाश्म ईंधन तो अब घटते हुए ऊर्जा के स्रोत हैं, पर तुलना करना है तो आप तीन छोटे छोटे बिंदुओं पर तुलना कर दीजिएगा कि जीवाश्म ईंधन हमारा परंपरागत ऊर्जा स्रोत है जिसको हम सदियों से यूज़ करते आए, उपयोग कर रहे हैं। सूर्य हमारा गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है जिसका उपयोग करना अब हमने सीखा है। जीवाश्म ईंधन के भंडार सीमित है, उसको लंबे समय तक आप उपयोग में अब नहीं ला सकते हैं, लेकिन ऊर्जा का अक्षय स्रोत है सूर्य और उसको लंबे समय तक उपयोग में ला सकते हैं। फिर जीवाश्म ईंधन अभी हमने देखा कि तो प्रदूषण फैलाते हैं, तो ये प्रदूषणकारी ऊर्जा स्रोत हैं, और सूर्य हमारा जो है वो प्रदूषण रहित ऊर्जा स्रोत है। तो ये तीन बिंदुओं पर आप जीवाश्म ईंधन और सूर्य आ, की तुलना ऊर्जा स्रोत के रूप में कर सकते हैं।
धन्यवाद। हम चर्चा करेंगे जल विद्युत संयंत्र अर्थात Hydro power plant पर, और ये किस तरीके से जल विद्युत का उत्पादन करता है या हाइडल इलेक्ट्रिसिटी हमें इससे प्राप्त होती है, इस पर हम बात करेंगे। जल विद्युत संयंत्र क्या होता है, इसमें हमें पता है कि जो भारत में जितनी भी विद्युत ऊर्जा की जो आपूर्ति है, उस कुल आपूर्ति को अगर हम देखें तो उस कुल आपूर्ति का 25% अर्थात एक चौथाई भाग जल से ऊर्जा के द्वारा मिल रहा है और 75% अन्य स्रोतों से प्राप्त हो रहा है। मतलब भारत में विद्युत ऊर्जा की आपूर्ति में जल से ऊर्जा का बहुत बड़ा योगदान है और यह संभव होता है जल विद्युत संयंत्र द्वारा। होता क्या है कि आपने सुना होगा सरदार सरोवर बांध, टिहरी बांध आदि के बारे में, तो बड़े-बड़े ऊंचे जो है बांध बनाए जाते हैं। और क्या किया जाता है, नदियों के बहाव को रोका जाता है और रोककर बड़े जलाशयों के रूप में या कृत्रिम झीलों के रूप में पानी को ऊंचाई पर इकट्ठा किया जाता है। तो इस तरीके से इस बांध के पिछले हिस्से की तरफ विशाल जल मात्रा मौजूद होती है जो जलाशय या कृत्रिम झील के रूप में होती है। और वो किसके कारण होती है? बड़े-बड़े ऊंचे बांध बनाए जाने के कारण होती है। अब इन जलाशयों में जब जल भर जाता है तो जल का तल या वाटर लेवल क्या होता है? ऊंचा हो जाता है। और फिर ये जो जल है इसको ऊपर से नीचे की तरफ ऊंचाई से गिराया जाता है। तो जब इसको ऊंचाई से इस तरीके से गिराया जाता है तो ये जो टरबाइन है इसके ये ब्लेड्स क्या होते हैं? घूमने लगते हैं। और टरबाइन के ब्लेड्स के घूमने से जो यांत्रिक ऊर्जा होती है वो यांत्रिक ऊर्जा जनित्र के द्वारा विद्युत ऊर्जा में बदल दी जाती है, जिसे हम पावर लाइन के द्वारा फिर बाद में प्राप्त कर लेते हैं। तो ये हमारा जल विद्युत संयंत्र है और इसमें ये जो पानी है ये टरबाइन के ब्लेड्स पर जब गिरता है तो यहां आपको यांत्रिक ऊर्जा मिल गई और जनरेटर क्या करेगा, इस यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देगा।
आइए इसको और विस्तार से समझते हैं। होता क्या है? होता यह है कि आपने बड़े-बड़े बांधों पर नदियों के बहाव को रोका, जलाशय या कृत्रिम झीलें बनाई और वे ऊंचाई पर हैं, ऊंचे-ऊंचे बांध आपने तैयार किए। जब जलाशय में जल भर जाता है तो जल का लेवल या वाटर लेवल क्या हो जाए, ऊंचा हो जाता है, ऊपर चला जाता है। तो पानी का तल चला गया ऊपर। हम जानते हैं कि वस्तु को ऊंचाई तक उठाने में उसकी गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा में क्या होती है, वृद्धि होती है। तो यहां स्पष्ट रूप से हम समझ गए कि पानी को जब हमने ऊंचाई पर उठाया तो यहां ये पानी के अंदर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा आ गई है या विद्यमान हो गई है। कारण क्या है कि जब भी हम किसी वस्तु तक ऊंच-, वस्तु को ऊंचाई तक उठाते हैं तो हमको गुरुत्व बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ता है। तो जब आप इस पानी को ऊंचाई पर ले गए तो आपको गुरुत्व बल के विरुद्ध कार्य करना पड़ा और जो आप कार्य करते हैं वो वस्तु में गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में आ जाता है। तो यहाँ जल में ये गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा विद्यमान होती है ऊंचाई के ऊपर। तो इसीलिए बड़े-बड़े ऊंचे बांध बनाए जाते हैं और उसमें जलाशयों के रूप में या हम कहें जल संरचनाओं के रूप में, विशाल जल संरचनाओं के रूप में पानी को इकट्ठा किया जाता है और उस पानी के अंदर गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा विद्यमान होती है। अब क्या होता है, अब हम क्या करते हैं कि इस पानी को ऊंचाई से नीचे की ओर क्या करते हैं, गिराते हैं। तो जब आप इसको ऊंच-, ऊंचाई से ये पाइप्स के द्वारा जल को ऊपर से नीचे की ओर गिराते हैं तो फिर क्या होता है, जब आप इसको नीचे गिराते हैं तो ये जो टरबाइन है इसके ब्लेड्स पर आप इसको गिराते हैं। तो जब आप टरबाइन के ब्लेड्स पर इसको गिराते हैं तो ब्लेड जो है वो घूर्णी गति करने लगते हैं, रोटेशनल मोशन करने लगते हैं। और यहां जनित्र के द्वारा अंततः हमें क्या होता है, विद्युत उत्पादन हो जाता है या विद्युत प्राप्त हो जाती है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कक्षा नवीं के स्टूडेंट्स को इतना लिखना और ये चित्र बनाना पर्याप्त होगा। अब मैं आपको इसका स्टेप्स बताता हूं पूरी। उसके पहले एक महत्वपूर्ण बात समझ लीजिए कि ये जो जल विद्युत ऊर्जा है ये एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। आप अनवीकरणीय और नवीकरणीय में जब आप डिफरेंस करें तो ध्यान रखिएगा कि जो जल विद्युत ऊर्जा है वो एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। कारण क्योंकि हर बार जब बारिश होगी जलाशय भर जाएंगे और विद्युत का उत्पादन होगा, तो ये तो हर बार विद्युत का उत्पादन हो सकेगा क्योंकि बारिश होती रहेगी, जलाशय भरते रहेंगे, विद्युत का उत्पादन होता रहेगा। तो ये किसी भी तरीके से अनवीकरणीय नहीं है, क्योंकि अनवीकरणीय कैसा मतलब जीवाश्म ईंधन की तरह नहीं है कि ये इनके समाप्त होने की कोई संभावना है। तो ये कैसे स्रोत हैं? ऊर्जा स्रोत हैं, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है। चलिए मैं स्टेप्स की बात कर रहा था, तो हमने पानी को ऊपर बांध पर क्या किया, एकत्र किया। तो हमने कहा कि ये जो इसको पानी को जो ऊंचाई पर ले जाने में किया गया कार्य है वो उसमें किस रूप में आ जाता है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा के रूप में आ जाता है, ये बात हमने कही। तो यहां पानी में क्या है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा है, ये समझ लीजिए। ये जो जल यहां है इसमें कौन सी ऊर्जा है, गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा। आप जल का पाट खोला आपने, जल का पाट खोलकर पानी को ऊपर से कहां गिराया, नीचे की तरफ गिराया। तो जब ये पानी ऊपर से नीचे की तरफ आता है तो ये जो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा है ये लगातार कन्वर्ट होती जाती है किसमें, गतिज ऊर्जा में। जब ये गतिज ऊर्जा में बदलती जाती है तो स्थितिज ऊर्जा कम होती जाती है, गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है। जैसे जैसे नीचे आते जाते हैं स्थितिज ऊर्जा कम होती जाती है, गतिज ऊर्जा बढ़ती जाती है। हम जानते हैं ऊर्जा संरक्षण के नियम से कि ऊर्जा का रूपांतरण होता है। तो ये जो गुरुत्वीय स्थितिज ऊर्जा है गतिज ऊर्जा में बदलती है, और ये गतिज ऊर्जा वाला जो ये युक्त जो गतिज ऊर्जा चूंकि इसकी बढ़ गई, अब ये पानी जो है यहां आकर किस पर गिर रहा है, टरबाइन के ब्लेड्स पर गिर रहा है। तो ये टरबाइन के ब्लेड्स को क्या करेगा, तेजी से घूर्णी गति कराएगा, तेजी से घुमाएगा। मतलब अब आपकी गतिज ऊर्जा किसमें बदल गई, यांत्रिक ऊर्जा में बदल गई। किसमें बदल गई गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा में बदल गई। मतलब जब आप इस टरबाइन के ब्लेड्स के ऊपर क्या हुआ, ये पानी की तेज धारा आकर गिरी तो ये टरबाइन के ब्लेड्स क्या हुए, घूमने लगे। मतलब इसमें क्या आ गई, अब यांत्रिक ऊर्जा आ गई। तो आपकी जो गतिज ऊर्जा है वो यांत्रिक ऊर्जा में अब कन्वर्ट हो गई। और फिर क्या हुआ, ये जो जनरेटर या जनित्र है, ये जनरेटर या जनित्र क्या करेगा, इस यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देगा। क्योंकि हमें पता है कि जो जनित्र है वो यांत्रिक ऊर्जा को किसमें बदलता है, विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो ये जनरेटर या जनित्र यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है, जिसे हम प्राप्त कर लेते हैं। तो इस प्रकार जल विद्युत संयंत्र से हम क्या करते हैं, स्थितिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा और अंततः हम प्राप्त कर लेते हैं विद्युत ऊर्जा। अब एक सबसे बड़ी महत्वपूर्ण बात यह है कि इसको लेकर कई तरह के जो जल विद्युत का उत्पादन होता है तो बड़े-बड़े बांध बनाए जाते हैं। तो इन बांधों को लेकर कई तरह के की समस्याएं भी हैं। जैसे गंगा नदी पर बना हुआ टिहरी बांध या नर्मदा पर बना हुआ सरदार सरोवर बांध, इसको लेकर पुनर्वास और क्षतिपूर्ति को लेकर कई तरह के विवाद बने हुए हैं। वास्तव में होता क्या है कि जब आप ऊंचे ऊंचे बांध बनाते हैं तो क्या होता है, कृषि योग्य भूमि और मानव आवास डूब जाते हैं। मतलब आपकी जो खेती की ज़मीन है वो लोगों के घर वो आते हैं डूब के अंदर, और बांध में डूब जाते हैं। बड़े बड़े इकोसिस्टम, पारितंत्र, वे भी डूब जाते हैं। जो पशु पक्षियों के आवास हैं, इकोसिस्टम जिसको हम कह रहे हैं, जिसमें हम रहते हैं, हमारे आसपास का पूरा जो पारितंत्र है वो नष्ट हो जाता है, जो बांध के आसपास का पारितंत्र होगा। और फिर क्या होता है, जो जल में डूबे हुए, यहाँ जो जल रहता है इसमें जो डूबे हुए पेड़ पौधे या वनस्पति है, उनमें भी क्या होता है, वो अवायवीय परिस्थितियों के अंदर क्या होता है, उनमें सड़न होती है और विशाल मात्रा में मीथेन गैस बनती है। ये भी एक ग्रीन हाउस गैस है। तो इस तरीके से क्या होता है कि पर्यावरण को ये बहुत अधिक मात्रा में क्षति पहुंचाते हैं और पुनर्वास संबंधी समस्याएं भी इसको लेकर आई है। परंतु हम कह सकते हैं कि कुछ सीमित पर्वतीय क्षेत्रों में इसका निर्माण बहुत अच्छा हो सकता है। और जल विद्युत का जो उत्पादन है वो एक नवीकरणीय ऊर्जा स्रोत है, हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति को करने वाला है। धन्यवाद।